प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम दोहराई कर रहे थे तो उस दोहराई में आज हम करेंगे छोटी ई की मात्रा वाले शब्द जो है हम वो रिवाइज करेंगे। So for the same take out your Hindi book and take out page number twenty. Okay, here it is written page number twenty. Open your book, let us start. प्यारे बच्चों, हम जब अब जो है छोटी की मात्रा के शब्दों का उच्चारण करेंगे। मैं आशा करती हूँ कि आप मेरे साथ साथ करेंगे। ओके। ई मैली इमली, ये है इमली। ई नाम इनाम। ही रैन हिरन, ये हिरन है। किताब है किताब, ये क्या है? किताब, बुक। डा की या डाकिया, डाकिया क्या लाता है? पत्र। नेक्स्ट है चिड़िया, चिड़िया, ये चिड़िया है, स्पैरो। आओ पढ़ें। मी ले मिल, सी ले सिल, खी ले खिल, बी ले बिल, बिल मीन्स होल, खिल मीन्स फूल का खिलना, सिल मीन्स किसी चीज़ को सीलना, मिल मीन्स मिलना। कीला किला, किला मीन्स फोर्ट। नेक्स्ट दीन दिन, दिन मीन्स डे। मिठास है मिठास, मिठास मीन्स स्वीटनेस। किरण किरण, किरण मीन्स रे, जो सन की रेज होती हैं उनको बोलते हैं हम किरण। नेक्स्ट है किसान किसान, किसान मीन्स फार्मर। गिटार है गिटार, गिटार मैंने आपको बताया था कि वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। ओके। गिलास है गिलास, गिलास मीन्स गिलास जिसमें आप पानी पीते हैं, जूस पीते हैं और इवन आप मिल्क भी पीते हैं उसमें। नेक्स्ट है हमारा सितार है सितार, सितार भी जो है वो एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है, वो म्यूज़िक प्रोड्यूस करता है। गी रे गीट गिरगिट। नेक्स्ट हमारा है री मैं झी मैं रिम झिम। बारिश कैसे होती है? रिम झिम रिम झिम। ओके। नेक्स्ट हमारा है झी ले मी ले झिलमिल।
लाइट कैसे करती हैं? झिलमिल झिलमिल। क्लियर? नेक्स्ट है हमारा की श मी श, किशमिश। किशमिश मैंने आपको पहले भी बताया था। किशमिश जो है आपकी मम्मा हलवे में डालती हैं उसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए, और फिर उसका टेस्ट बढ़ जाता है और हमें वो बहुत टेस्टी लगता है। Okay, so let us start the next page. Dear student, take out page number twenty one निकालेंगे सभी अभी। बी रेडी। ओके, अब हम इसका अभ्यास करेंगे। ओके, प्रश्न एक, उचित मात्रा लगाकर शब्द पूरे करो। ओके, यहाँ पे क्या है, आपको उचित मात्रा लगानी है। आपको पिक्चर दिए हुए हैं और ये आपको इसको शब्द को कंप्लीट करना है। ओके, जैसा कि हम छोटी की मात्रा पढ़ रहे हैं तो इसमें छोटी की मात्रा ही लगानी है और ऐसे लगानी है जिससे मीनिंगफुल वर्ड बन जाए जो ये पिक्चर दी हुई है। Clear? So let us start. ये क्या है? किसान। किसान है ना, फार्मर। तो कैसे लिखेंगे इसको? क, क के छोटी की मात्रा, सान है, किसान। नेक्स्ट ये क्या है? गिलास। तो किसमें लगेगी छोटी की मात्रा? ग, फिर छोटी की मात्रा लास, गिलास। नेक्स्ट ये क्या है? बुक, किताब बोलते हैं। तो किसके ऊपर आएगी छोटी की मात्रा? क के हम लगाएंगे ऐसे करके किताब। नेक्स्ट है हमारी साइकिल। तो किस पे लगेगी? सा ई क पे लगेगी ना छोटी की मात्रा और ल, साइकिल। ओके, प्रश्न दो, चित्र देखकर उचित शब्द से मिलान करो। यहाँ पे आपको फोर पिक्चर दी हुई है, आपको बॉक्स में फोर वर्ड्स भी दिए हुए हैं। ये वर्ड्स जो है इन पिक्चर्स के नेम हैं। आपको क्या करना है, उसके चित्र के साथ इसको मिलाना है। ओके, तो पहले चित्र देखना है हमें। ये किसका चित्र है? सितार। तो हम इसको सितार से मिला देंगे, ऐसे करके मैच करेंगे। क्लियर? ये किसका है? क्या निकल रही है ये? सूर्य से किरण निकल रही है ना, तो इस किससे मैच करेंगे? किरण से। किरण है, किरण। नेक्स्ट हमारी पिक्चर है, क्या है ये? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, क्या है बताओ? यस बेटा, ये गिटार है। वेरी गुड। तो इसको हम गिटार है, गिटार से मैच करेंगे। ये जो है नेक्स्ट, ये क्या है? मिठाई है ना, स्वीट। तो हम इसको मिठाई से मैच करेंगे, मिठाई, मिठाई। क्लियर? प्रश्न तीन जो है वो है रंग भरो। इसमें आपको रंग भरना है, कलर करना है। ये पहले हम देखेंगे पिक्चर किस चीज़ की है। ये पिक्चर डियर की है, हिरन की है, तो आपको इसमें कलर करना है। ओके, now Take out next page that is page number twenty two okay यहाँ पे आपको प्रश्न चार दिया हुआ है। उस पर सभी बच्चे ध्यान देंगे अभी। प्रश्न चार, चित्र देखकर उचित शब्द पर सही का निशान लगाओ। ठीक है? ये फोर आपको फाइव पिक्चर्स दिए हुए हैं। ये आपको थ्री ऑप्शंस दिए हुए हैं। इस पिक्चर का नाम जो है आपको इन तीनों में से ढूंढना है और उसको टिक कर देना है वहाँ पे। ओके, जो सर्कल है उसके पीछे दिया हुआ ना बैक साइड में, उस पर आपको टिक मार्क कर देना है पिक्चर को आइडेंटिफाई करके। क्लियर? फ़र्स्ट इज़ क्या है ये? तकिया। पहले हम रीड करेंगे तीनों वर्ड्स को। किताब है किताब, गिटार है गिटार, तकिया तकिया, ये क्या है? तकिया। तो आप तकिया पे सही का निशान लगा देंगे बेटा। क्लियर? नेक्स्ट इज ये क्या है? एरोप्लेन है ना? फिर पढ़ते हैं, चलो हम तीनों वर्ड्स को पहले। विमान है विमान, चिड़िया चिड़िया, डलिया डलिया। विमान का मतलब एरोप्लेन, चिड़िया का आपको पता है स्पैरो, और डलिया मीन्स बास्केट। तो ये क्या है? विमान है ना? तो विमान पे टिक लगा देंगे। क्लियर? नेक्स्ट पिक्चर ये है हमारी। पहले हम रीड करते हैं, हमें पता चल गया इसको देख के कि ये तो हिरन है, फिर भी हम रीड करते हैं, हमें जिससे रीडिंग आ जाएगी। हिसाब है हिसाब, हिरन है हिरन, किरण है किरण। तो क्या है ये? हिरन। तो हिरन पे आप टिक मार्क कर देंगे, सही का निशान लगा देंगे। नेक्स्ट है ये हमारा क्या है? सभी पहचान गए होंगे, आपने पहले भी देखा है इसको अभी अभी। यस, ये सितार है बेटा। सितार है सितार। नी कैट है निकट, निकट मीन्स पास। टी कैट है ticket, ticket means ticket. Okay, तो ये सितार है हमारा, तो हम सितार पर सही का निशान लगा देंगे। क्लियर? नेक्स्ट है हमारा क्या बनी हुई है ये? चिड़िया। सबने पहचान लिया मुझे लगता है। नेक्स्ट है बढ़िया बढ़िया, चिड़िया चिड़िया, किसान है किसान। तो ये क्या है? चिड़िया। तो चिड़िया के पीछे जो सर्कल है ना, उसमें आप सही का निशान टिक मार्क लगा देंगे। ओके, नेक्स्ट है हमारी फिफ्थ फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, वर्ग पहेली से छोटी ई की मात्रा जो ये ऐसे लगती है, लगे शब्द ढूंढ कर लिखो। फर्स्ट वर्ड ये वर्ग पहेली है पजल। गी रे गीट है गिरगिट, यहाँ गिरगिट लिख देंगे फर्स्ट पे। सेकंड पे क्या दिया हुआ है? की शै मी शै किशमिश, यहाँ ये सेम स्पेलिंग लिख देंगे किशमिश की। थर्ड पे क्या दिया हुआ है? दिल है दिल, दिल लिख देंगे थर्ड में। फोर्थ में क्या दिया हुआ है? दीन दिन, तो दिन लिख देंगे यहाँ पे फोर्थ में। फिफ्थ में क्या दिया हुआ है? ये रहा डे ली या, इसको ऐसे टिक इसमें मार्क भी करना है आपको, और डलिया लिख देंगे, डलिया मीन्स बास्केट।
ओके, तो आपको क्या करना है, page number twenty, page number twenty one और पेज नंबर ट्वेंटी टू को आपको ट्वेंटी टू को आपको प्रॉपरली रीड करना है और इसको प्रॉपर स्पेलिंग के साथ लर्न भी करना है। ओके।